जब कंपनियां अपने पड़क की मार्केटिंग कुछ अलग तरीके से करती हैं तो उनके पड़क के बिखने के चांसे उतने ही जादा होते हैं क्योंकि मार्केटिंग एक तरह की आर्ट है और कुछ ऐसा ही क्या प्यूमा ने जब 1970 के फुटबोल वर्ड कप में प्यूमा ने पेले को जो कि फुटबोल के महांतम खिलाडियों में से एक हैं उन्हें ग्राउंड पे सिर्फ अपने जूतों के लेसिस बांधने के लिए 120,000 डॉलर दिये जो कि आज के लगबग 7 करोड रुपे होते हैं गाइस क्योंकि प्यूमा ये स्टार खिलाडी पेले जब अपने के लेसिस ग्राउंड पे बांधेंगे तो सारी दुनिया की नजर उनके जूतों पर जरूर जाएगी और जब स्टार लोग खरीदते हैं और वो प्रड़क अपने आप सुर्खियों में आही जाता है क्लिश मेंसे बहुत से वर्ड्स हैं जिनके बारे में हमें अच्छे से इसी वज़े से हम उन्हें गलत तरीके से इस्तमाल करते हैं उन्हीं में से दो वर्ड्स हैं पोईजनस एंड वेनमस गाईज माल लीजिए कि आपने कोई ऐसी चीज खाई है या फिर ऐसा कोई एनिमल खाया है जो की जहरीला है जिए इन दैट टेस वो चीज या फिर वो एन इसके पहले तक एफेक्ट आपको पता था जंडू बाम इस कंपनी को सन 1910 में जंडू भट जिने शुरू किया था जिसे सन 2008 में इमामी कंपनी ने खरीद लिया था लेकिन इसकी असली किस्मत पल्टी सन 2010 में जब सल्मान खान की मूवी दबंग रिलीज हुई इस मूवी का एक गाना मुन्नी बदनाम हुई काफी जादा फेमस हो गया था और उसकी एक लाइन मैं जंडू बाम हुई लोगों की जुबान पर चड़ गया था जिसकी वज़े से जंडू बाम की सेल्स डबल लेकिन फिर भी इमामी कंपनी को जंडू बाम का नाम बीना पर्मिशन के य जेंस भी डबल हो गई और मलाइका अरोडा जैसी ब्रांट अंबसेडर में मिल गई आप फिट और हेल्दी लाइफ जीना चाहते हैं तो आपको आपके खाना खाने के तरीकों में कुछ बदलाव करने बेहत जरूरी हैं उसमें से सबसे पहला बदलाव है आपको ठंडा खा खाना भी नहीं खाना चाहिए कुछ तो पेट को खाली चोड़ना ही चाहिए आइरुवेड यह कहता हैं कि भरपेट खाना ना खाने से आपका खाना बड़े असानी से पच्छता है और दूसरा आपको वाइट राइस कितने भी पसंद हो अगर आप वेट को लूज करना चा क्योंकि आज के दिन इंडिया में डॉक्टर्स दे सेलिब्रेट किया जाता है और इस सिचुवेशन में तो इस दिन की इंपोर्टेंस और जादा बढ़ जाती है क्योंकि डॉक्टर्स कम्मिनिटी की वज़े से हम लोग कुरोना जैसी वामारी से लड़ पा रहे हैं पर सवाल यह है कि एक जुलाई को हम लोग डॉक्टर्स दे क्यों सेलिब्रेट करते हैं क्या आपको पता है चलिए मैं आपको बताता हूं क्योंकि एक जुलाई 1882 को फेमस फिजीशन फ्रीडम फाइटर और वेस्ट बंगोल के फॉर्बर चीफ मिनिस्टर डॉक्टर विधान चंद्र रोय का जन्म हुआ था और एक जुलाई 1962 को ही उनकी मृत्य हुई थी इसी वज़े से एक जुलाई को हम लोग डॉक्टर्स डे सेलिब्रेट करते हैं डॉक्टर बीसी रोय की इंडिया में बहुत सारे होस्पिटल्स, मेडिकल कांसल ओफ इंडिया एं इंडियन मेडिकल एसोसेशन मनाने में मुख्य भूमिका रही थी और उनके इनी कारियों की वज़े से 1961 में उन्हें भारत का सरवोच सम्मान भारत रत्न दिया गया था